मन के समत्व के विषय में चर्चा करते समय हमने मन और उसके विविध आयामों का विस्तार से वर्णन किया था। हमने देखा था कि मन देह को संचालित करने में आत्मा का यंत्र स्वरूप है। सूक्ष्म पदार्थ होते हुए भी वह हमें पदार्थ से परे ले जा सकता है। इस अर्थ में वह उच्चतम आध्यात्मिक अनुभूति की प्राप्ति का प्रभावशाली यंत्र बन सकता है। मन अपने आप में एक बहुत जटिल यंत्र है। अवश्य सामान्य स्तर पर वह देह के साथ घनिष्ठ रूप से संयुक्त रहता है, लेकिन उच्चतर स्तरों पर वह कहीं अधिक उच्चतर उद्देश्य की पूर्ति करता है। इस उद्देश्य को कुछ लोग तर्क कहना चाहेंगे। तर्क अवश्य मन की एक अद्भुत क्षमता है, लेकिन फिर भी वह एक सीमित क्षमता है। जब प्रत्यक्षीकृत तथ्यों से विश्वसनीय जानकारी उपलब्ध होती है, तब मन तर्क करता है, लेकिन इन तथ्यों के अभाव में तर्क अधिक प्रभावशाली नहीं होता। हम जब यह कहते हैं कि हमने किसी बात को समझ लिया है, तब हमारा तात्पर्य केवल यह होता है कि हमने युक्ति या अनुमान द्वारा उसके पीछे कार्य कर रहे नियमों अथवा शक्तियों को समझ लिया है। परंतु सत्य का स्वरूप मूलभूत क्यों और कैसे जाने नहीं जाते। उदाहरण के लिए हम गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को लें। हम गुरुत्वाकर्षण को समझते हैं, पर गुरुत्वाकर्षण क्यों है यह मन द्वारा नहीं समझ सकते। हम में उच्चतर ज्ञान होता है, चाहे उसे बोध या सत्य जो भी कहें, जो मन के माध्यम से अभिव्यक्त होने पर भिन्न रूप धारण कर लेता है। मन के इस उच्चतर स्तर तक किसी न किसी तरह पहुंचना चाहिए। मन के पीछे विद्यमान सत्य को जानने के लिए मन की तीक्ष्णता या पैनापन आवश्यक है। जैसा कि कठोपनिषद में कहा गया है, दृश्यते त्वग्रया बुद्धया सूक्ष्मया सूक्ष्म दृष्टिभिः, अर्थात वह सत्य सूक्ष्मदर्शियों की सूक्ष्म एवं तीक्ष्ण बुद्धि द्वारा जाना जाता है। मन एक वाद्य यंत्र के समान है जिसे संगीत के लिए अच्छी तरह से साधना पड़ता है। यदि तार अधिक कसे अथवा बहुत ढीले हों तो श्रेष्ठ संगीत पैदा नहीं हो सकता। अतः मानव के देह और मन के ढांचे को साधना चाहिए ताकि वह उस सत्य को अभिव्यक्त कर सके जो मानव जीवन का लक्ष्य है। आज हमने मानव की देह और मन को जीवन, संस्कृति और सभ्यता के उपभोग हेतु साध रखा है। इसी मन को उच्चतर स्तर पर साध कर अतीन्द्रिय आध्यात्मिक अनुभूति के आनंद का उपभोग किया जा सकता है। अभी हम सत्यानुभूति के उपयुक्त यंत्र नहीं हैं, फिर भी कभी-कभी हमें उस सत्य की झलक मिल जाती है। कई बार ऐसी अनुभूति हमें अचरज में डाल देती है। यह भी संभव है कि हम उसको पाने के प्रयत्न से भयभीत हो जाएं।
रविंद्रनाथ ठाकुर का कथन है कभी कभी मुझे तुम्हारी एक झलक प्राप्त होती है, सदा क्यों नहीं होती। हृदय पर बादल छा जाते हैं और तुम्हें छुपा देते हैं। मानो बादलों के द्वारा सूर्य आच्छादित हो जाता है। हम सूर्य को देखना चाहते हैं, पर मेघ और कोहरा उसे छुपा देते हैं। अचानक बादल छुटते हैं और हमें एक झलक मिल जाती है, जो शायद शीघ्र ही पुनः आच्छादित हो जाती है। हमारे दैनंदिन जीवन के बीच सत्य की आकस्मिक झलकें दिखाई देती हैं, लेकिन हमारे दैनंदिन कर्मों का बोझ तथा सुख के पीछे हमारी पागल दौड़ इतनी प्रबल होती है कि हम इन संकेतों की उपेक्षा कर उन्हें भूल जाते हैं। प्रतिदिन की छोटी छोटी बातें हमें अभिभूत कर देती हैं। अतः हमें अपने मन को सुचारू रूप से साधना चाहिए और सुदूर प्रदेश की इन झलकों को अधिकाधिक महत्व देना चाहिए। उन्हें तब तक अधिकाधिक संजोना चाहिए जब तक वे अंततः सम्मिलित हो, एक प्रबल और अबाध प्रवाह का रूप न ले लें। मन का प्रशिक्षण इस प्रकार प्रारंभ होता है और तभी हम आध्यात्मिक दिशा में अग्रसर होते हैं। इन प्रारंभिक प्रयासों में से कोई भी व्यर्थ नहीं जाता। उच्चतर मन इन सारी अनुभूतियों का आकलन करता है और उन्हें स्वीकार करता है। हम ज्यों-ज्यों प्रगति करते हैं त्यों-त्यों अगली उच्चतर अवस्था स्वयमेव प्रकट होती जाती है। आत्मपिपासा का भाव मन पर पूरी तरह छा जाना चाहिए। जैसे नदी में नौका के द्वारा हम यदि सागर में पहुंचना चाहें तो नहरों और सहायक जलमार्गों में भटक जाने का भय सदा बना रहता है। इसी प्रकार साधक के मार्ग में अनेक भटकाव आते हैं। मुख्य साधन प्रवाह में बने रहने के लिए उसे सावधानी पूर्वक अपनी नौका को सही दिशा में लगाए रखना चाहिए। चित्तानुशासन की दिशा में प्रगति होने पर सत्य की आभा का अनुभव सुदूरवर्ती ज्योति के रूप में होता है और उसका अनुसरण करते हुए व्यक्ति मन को भी पीछे छोड़ देता है। तात्पर्य यह कि मन का विश्लेषण करने पर व्यक्ति नित्य शुद्ध पूर्ण सत्य का साक्षात्कार करता है। यह संभव है। ऐसा होने पर फिर सांसारिक सुख दुख व्यक्ति को विचलित नहीं करते। मृत्यु भी उसे भयभीत नहीं कर सकती। इसका अर्थ यह नहीं है कि यह अनुभूति मरणोपरांत होती है। यह यहां इसी संसार में हो सकती है। केनोपनिषद में कहा गया है, इह चेद वेदी दत्त सत्यमस्ति न चेदिहा वेदी इन महती विनष्टि। अर्थात यदि इस जीवन में सत्य का साक्षात्कार कर लिया तो सत्य है, यानी बहुत कुशल है। यदि नहीं किया तो उस व्यक्ति के लिए महाविनष्टि है। यदि जीवित रहते हुए यह सत्य अनुभूति न होने वाली हो तो धर्म सिद्धांत और पादरीगण चाहे जो भी वादे क्यों न करें, उसके लिए प्रयास करना व्यर्थ है। इसके विपरीत इस अनुभूति के परिणाम स्वरूप जीवन शांति, प्रेम और करुणा से पूर्ण हो जाता है। जिन लोगों ने मन को संचलित करने का कुछ प्रयत्न किया है, वे जानते हैं कि मानव की मानसिक शक्तियों का परिचालन करना कितना कठिन है। इन अनुशासनों का आंशिक अनुष्ठान मात्र करने वाला व्यक्ति भी एक अच्छा आदमी कहलाता है। लेकिन यदि कोई मानसिक और नैतिक जीवन में और ऊपर उठना चाहता है तो मन का और अधिक मात्रा में अनुशासन आवश्यक है तथा उच्चतम स्तर पर तो मन तक का अतिक्रमण भी आवश्यक है।
अतः उपनिषद घोषणा करते हैं, यथो वाचो निवृतन्ते अप्राप्य मनसा सह, अर्थात मन और वाणी उस सत्य को पाए बिना लौट आते हैं। इसे समझने के लिए एक उदाहरण दिया जा सकता है। जिन अंतरिक्ष यात्रियों ने चंद्रमा पर पहुंचने के लिए चंद्र कैप्सूल मॉड्यूल का उपयोग किया था, उन्होंने ही लौटते समय उसका तथा साथ के कुछ अत्यंत मूल्यवान संयंत्रों का परित्याग कर दिया। चंद्रमा तक पहुंचने के लिए जो एक समय अत्यंत आवश्यक उपकरण थे, वे ही प्रत्यावर्तन यात्रा की पूर्ति में बाधा बन गए। इसी प्रकार आध्यात्मिक यात्रा के अंतिम चरण में मन को भी पीछे छोड़ देना होता है, चाहे यह बात अभी हमें कितनी भी हास्यास्पद क्यों न लगे। कुछ लोग इसे पागलपन कह सकते हैं और साधन पथ का प्रारंभ करने वाले व्यक्ति को यह ऐसा ही प्रतीत हो सकता है। जब श्री रामकृष्ण इस प्रकार के आध्यात्मिक अनुभवों से गुजर रहे थे, तब लोग उन्हें पागल ही कहते थे। श्री रामकृष्ण की इस अवस्था का उल्लेख करते हुए स्वामी विवेकानंद हमें कहते हैं, ऐसे पागलपन का शिकार व्यक्ति धन्य है। सारा संसार पागल है, कोई धन के पीछे, कोई सुख के पीछे, कोई नाम यश के लिए, इसी प्रकार की अन्य सैकड़ों वस्तुओं के लिए। लोग स्वर्ण, पति अथवा पत्नी के लिए, धनवान बनने के लिए पागल हैं। एक भगवान को छोड़ सभी प्रकार की व्यर्थ वस्तुओं के लिए पागल हैं। धन्य है वह व्यक्ति जो भगवान के लिए पागल है। ऐसे व्यक्ति बहुत कम होते हैं। सांसारिक सुखों से मन को हटाना साधक के लिए परमावश्यक है। गहरे पैठने के लिए उसे मन को अंतर्मुख करना आवश्यक है। यही बात कठोपनिषद में कही गई है, कश्चिद्वीर प्रत्यगात्मा नमैक्षदा वृत्त चक्षु अमृतत्वमिच्छन। अर्थात किसी बिरले अमृतत्व के इच्छुक धीर व्यक्ति ने अंतर्मुखी होकर अंतरात्मा का साक्षात्कार किया। ईसा मसीह ईश्वर के राज्य की चर्चा करते समय बड़े प्रयत्न के साथ इसी बात को कहते हैं। और जब फेरसीज ने उनसे पूछा कि ईश्वर का राज्य कब होगा, तो उन्होंने उनको उत्तर दिया, ईश्वर का राज्य आता दिखाई नहीं देता है। लोग यह भी नहीं कहेंगे, यह रहा, यह रहा, क्योंकि सुनो, ईश्वर का राज्य तुम्हारे भीतर है। हमारी यह मान्यता रहती है कि अंतर्मुखी होने से कुछ कमी आ जाती है या कुछ खोना पड़ता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। मन और इंद्रियों को बहिर्जगत के प्रतिबंध कर लेने पर हमें उतनी ही आकर्षक और मोहक एक अन्य अवस्था का आभास मिलता है। जैसा कि गीता में कहा गया है, जो समस्त प्राणियों के लिए निशा या अंधकार स्वरूप है, वहां संयमी जागता है, और जिसमें संसार के लोग जागृत रहते और भोग करते हैं, वह आध्यात्मिक व्यक्ति को निशा की तरह अंधकारमय दिखाई देता है।
हमारे मन और इंद्रिय समूह विज्ञान एवं तकनीकी द्वारा उपलब्ध सर्वश्रेष्ठ यंत्रों की सहायता से भी सत्य के विषय में बहुत थोड़ी जानकारी प्रदान करते हैं। आज यह सर्वविदित है कि वैज्ञानिकों द्वारा आविष्कृत सारे आश्चर्यों के बावजूद मानव ने अभी तक इस विराट सत्ता की किंचित मात्र भी जानकारी प्राप्त नहीं की है। सबसे विनम्र वैज्ञानिक जो सबसे महान भी हैं, इसे स्वीकार करते हैं। हम एक चंद्रमा तक पहुंचे हैं। हमारे सौर मंडल में और बहुत सारे नक्षत्र हैं और ऐसी मान्यता है कि ऐसे लाखों सौर मंडल हैं। यह बोध कि सापेक्ष ज्ञान जितना कुछ उद्घाटित करता है, उससे कहीं अधिक आवृत करता है, हमें विनम्र बनाता है। सत्यान्वेषी साधक यह समझकर कि भौतिक विज्ञान के माध्यम से मन के द्वारा उद्घाटित ज्ञान का क्षेत्र सीमित है, आंतर्जगत के विज्ञान की ओर मुड़ता है। इस क्षेत्र में अग्रसर होने में समर्थ होने के लिए मनरूपी यंत्र को उसकी इंद्रियों के माध्यम से सतत बहिर्जगत की ओर जाने की आदत से छुटकारा दिलाना आवश्यक है। यह कथन चाहे आश्चर्यजनक लगे, किंतु अनुसंधान के इस नए क्षेत्र में इंद्रियां किसी काम की नहीं हैं। पूर्व वर्णित कठोर अनुशासन, शम अर्थात मन का संयम तथा दम अर्थात इंद्रिय संयम के द्वारा मन पवित्र होता है। पवित्र मन को एकाग्र करना आसान है और पवित्रता इंद्रिय विषयों की दासता से मन की मुक्ति के फलस्वरूप प्राप्त होती है। ऐसा शुद्ध मन ही योगी के लिए उपयुक्त यंत्र बन सकता है। वह ऐसे मन को अपनी ही सत्ता की गहराइयों के अनुसंधान में लगा सकता है। अर्थात पवित्र मन में ज्ञान हस्तामलकवत स्पष्ट होता है। पथ लंबा और कठिन है, लेकिन लक्ष्य अत्यंत श्लाघनीय है। प्रगति का प्रत्येक इंच यह सिद्ध करता है कि यह सारा प्रयास कितना सार्थक है। आज मानव अपने ही प्रयासों द्वारा उत्पन्न शक्तियों से भयभीत है तथा अपनी ही वैज्ञानिक गवेषणाओं के परिणामों से आशंकित है। उसे भान है कि ये सारी उपलब्धियां संकीर्ण बुद्धि वाले व्यक्तियों के हाथों पड़ सकती हैं। ऐसी बुद्धि वाला एक ही व्यक्ति उन्माद के एक दौर में विज्ञान और तकनीकी द्वारा निर्मित इस सारे जगमगाते संसार को नष्ट कर सकता है। संहारकारी शक्तिशाली अस्त्रों के भय ने संसार में शांति को पिछले कुछ वर्षों से नाजुक संतुलन में बनाए रखा है। मानव किसी भी क्षण इस पृथ्वी से मानव अस्तित्व का विनाश कर सकता है। तब फिर हमारी आशा किसमें है? रहस्य यह है, हमें हमारी समस्त गतिविधियों में, वे चाहे आध्यात्मिक कहलाएं या सांसारिक, मन की भूमिका को पहचानना होगा। जीवन को सार्थक एवं सफल बनाने के लिए मन पर बहुत नियंत्रण रखना होगा। तथ्य तो यह है कि पवित्र मन के द्वारा ही सत्य का स्वरूप हृदयंगम किया जा सकता है। इसे ध्यान में रखकर सभी समझदार व्यक्तियों को अपने मनों को सही दिशा में, अर्थात उस सत्य की ओर परिचालित करना चाहिए। यह प्रयास उद्देश्यहीन नहीं है। इसका उद्देश्य है अपने ही स्वरूप भूत सत्य का साक्षात्कार। आइए हम भौतिक प्रकाश की कार्यप्रणाली को समझने का प्रयत्न करें।
आप इस तथ्य से परिचित हैं कि प्रकाश में किसी वस्तु को भेदने की शक्ति बहुत कम है। जब वैज्ञानिक पद्धति द्वारा उसके स्पंदनों को बढ़ा दिया जाता है तो वे ही प्रकाश की किरणें एक्स-रे जैसी अधिक से अधिक भेदने की क्षमता अर्जित कर लेती हैं। यही बात मन के संबंध में भी देखी जा सकती है। सामान्य अप्रशिक्षित मन अनियंत्रित और विक्षिप्त होने के कारण अत्यंत मूढ़ होता है। वह केवल स्थूल सतही अनुभवों को ही देख सकता है। वह विषयों की गहराई को नहीं समझ पाता और न ही प्रतीति और सत्य में अंतर कर पाता है। सामान्य अप्रशिक्षित मन का यह स्वरूप है। लेकिन हम जानते हैं कि यही मन तीक्ष्ण और गहरी भेदना शक्ति से संपन्न हो सकता है। ऐसे मस्तिष्क युक्त व्यक्ति पहले हो चुके हैं और उन्होंने हमारे चारों ओर के बाह्य जगत के विषय में विधिवत अन्वेषण किया है। इसी प्रकार अंतर्जगत में भी मानसिक प्रशिक्षण मानव को स्वयं के देह की क्रियात्मक एवं संवेदात्मक प्रणालियों को नियंत्रित करने की क्षमता प्रदान करता है। प्रशिक्षित मन युक्ति एवं कल्पना का भी नियमन कर सकता है। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में जो सफलताएं हमें प्राप्त हुई हैं, वे मन को एक दिशा विशेष में प्रशिक्षित करने का ही फल है। इस प्रकार यह सब हमारी बुद्धि के दायरे में आ जाती है। इसके अतिरिक्त और कौन सा प्रशिक्षण मन के लिए संभव है? ऐसे प्रशिक्षण से हम किस परिणाम की आशा करते हैं? वेदांत का कथन है कि मन को दृश्य जगत के पीछे विद्यमान सत्ता का साक्षात्कार करने में, सभी प्रतीतियों के पीछे विद्यमान सत्य को जानने में, परिवर्तनशील नानात्व के पीछे के एकत्व को खोजने में समर्थ बनाया जा सकता है, और यह सचमुच सबसे रोचक एवं आकर्षक चुनौती है जिसे मानव मन स्वीकार कर सकता है। अद्वैत वेदांत में ध्यान। स्वामी घनानंद। प्रत्येक धर्म के चार अंग हैं: पुराण, क्रिया अनुष्ठान, सिद्धांत और उच्चतर आध्यात्मिक साधना। सभी प्रकार की साधनाओं में ध्यान सर्वोच्च है। इसमें मानवात्मा ईश्वरीय लक्ष्य की ओर अग्रसर होती है तथा अंततोगत्वा वह जीवात्मा का परम सत्ता के रूप में साक्षात्कार करती है। अतः साधना के रूप में ध्यान का मूल्य क्रिया अनुष्ठानों से अधिक है। पुराण एवं दर्शन का अध्ययन करते समय तथा क्रिया अनुष्ठानादि की साधना के समय मानव मन में भगवत भाव बना रहता है, लेकिन ध्यान में यह भाव तीव्रतम और गहनतम हो जाता है तथा अंत में चरम ज्ञानालोक की प्राप्ति होने पर स्वयं अपना ही अतिक्रमण कर डालता है। बहुत से सच्चे और ईमानदार व्यक्ति यह मानते हैं कि यदि वे ईश्वर चिंतन के लिए बैठें तो वे ध्यान कर सकेंगे और ध्यान का फल पा सकेंगे। अतः वे यह सोचते हैं कि उन्हें ऐसा करने के लिए पर्याप्त समय की आवश्यकता भर है। यौवन अथवा प्रौढ़ वय में उनका यह विश्वास होता है कि कई वर्षों बाद एक दिन ऐसा आएगा जब वे कर्म के झमेलों से छुटकारा पा जाएंगे और तब प्रतिदिन कुछ समय भगवत चिंतन में बिताएंगे। लेकिन ऐसे लोगों के लिए आध्यात्मिक सहायता और उचित मार्गदर्शन के बावजूद सामान्यतः यह कार्य अत्यंत कठिन सिद्ध होता है।
इससे यह सिद्ध होता है कि जीवन के प्रारंभिक वर्षों में प्रारंभ कर प्रौढ़ावस्था तक मन का प्रशिक्षण किए जाने पर ही वह जीवन के अंतिम काल में ध्यान करने में समर्थ हो सकेगा। हम जानते हैं कि सभी प्रकार का प्रशिक्षण, चाहे देह के विकास और वृद्धि के लिए शारीरिक हो अथवा बुद्धि, हृदय एवं इच्छा शक्ति की वृद्धि के लिए मानसिक, सभी के पीछे एक विज्ञान है। अतः ध्यान का भी एक विज्ञान है जिसका अध्ययन और आकलन भारतीय आर्यों ने बहुत पुरातन काल से ही प्रारंभ कर दिया था तथा वह अन्य जातियों की तुलना में चरमोत्कर्ष को प्राप्त हो चुका था। गहनतम ध्यान प्रवणता और आध्यात्मिक अनुभूति की अभिव्यक्ति से युक्त उपनिषदों के काल के भी पूर्व ब्राह्मण और संहिता काल में भी क्रिया अनुष्ठानों के फलस्वरूप अनुष्ठानकर्ता प्रायः आराध्य देव के साथ संपर्क स्थापित कर पाता था। उपनिषदीय काल में यह भाव गहनतर होता गया और विशेषकर उपनिषदों के मंत्रद्रष्टा ऋषियों द्वारा परिपुष्ट हुआ। इस प्रकार यह विज्ञान परिवर्धित और विकसित हुआ और कुछ इने गिने लोगों के हाथों में रहते हुए भी जीवित बना रहा। वेदों के परवर्ती काल में इसके महानतम आचार्य श्री कृष्ण को हम उनके शिष्य अर्जुन को ध्यान मार्ग का उपदेश देते पाते हैं और इसके भी बाद के काल में कपिल और पतंजलि ने ध्यान के मनोवैज्ञानिक एवं यौगिक पक्ष का विकास और प्रतिपादन किया। बौद्ध युग के बाद के काल में शंकर, रामानुज, मध्व आदि अन्य आचार्यों ने अपने भाष्यों में अपने अपने ढंग से ध्यान के विज्ञान का प्रतिपादन किया। भक्ति योग, ज्ञान योग, कर्म योग और राजयोग, इनमें से किसी का भी व्यक्ति अपनी रुचि के अनुसार चयन क्यों न करे, ध्यान सभी साधना पद्धतियों का प्रौढ़तर एवं अधिक विकसित रूप है। व्यक्ति शास्त्रों और दर्शनों के उपदेश सुनता है, उन्हें समझने का प्रयत्न करता है तथा उसमें निहित सत्यों पर मनन करता है। लेकिन जब वह उनकी साधना करता है तो ध्यान उसकी साधनाओं का एक महत्वपूर्ण अंग होता है। फिर जब व्यक्ति समर्पण बुद्धि से सब कर्म करता है तो उसका मन धीरे धीरे किंतु निश्चित रूप से भगवत चिंतन से पूर्ण हो जाता है, जिसे वह अपने कर्म समर्पित करता है। कालांतर में उसकी चेतना भगवत भाव से इतनी रंजित हो जाती है कि ध्यान उसके लिए स्वाभाविक हो जाता है। यही बात भक्ति साधना में भी होती है और राजयोग द्वारा प्रतिपादित मनोवैज्ञानिक एवं यौगिक साधनाओं में भी। जिस दिन से हमने आध्यात्मिक जीवन के स्वरूप के विषय में संकेत प्राप्त किया, उस दिन से लेकर ज्ञानालोक या साक्षात्कार तक साधन जीवन यापन के हमारे प्रयास मानो समकेंद्रित वृत्त के सदृश हैं, जो तब तक अधिकाधिक सिकुड़ते जाते हैं जब तक उनका केंद्र बिंदु ईश्वर या सत्य प्राप्त नहीं हो जाता। वेदांत में रामानुजाचार्य ने ध्यान की तुलना एक पात्र से दूसरे पात्र में अबाध और अखंड प्रवाहमान तेल से की है। वेदांत का अध्ययन और साधन तीन प्रणालियों में होता है। वे हैं अद्वैत, विशिष्टाद्वैत और द्वैत।
अद्वैत वेदांत में ध्यान की प्रक्रिया सांख्य से मिलती जुलती है। अंतर केवल इतना है कि सांख्य असंख्य पुरुष या असंख्य आत्माएं मानता है, जबकि अद्वैत वेदांत के अनुसार पुरुष यानी चरम सत्ता एक है। सांख्य की साधना पद्धति में प्रकृति एवं उसकी विकृतियां, देह, मन और अहंकार को पृथक कर आध्यात्मिक चैतन्य सत्ता पुरुष तक पहुंचा जाता है, जबकि अद्वैत वेदांत में देह, मन, अहंकार एवं जगत, जो केवल व्यावहारिक दृष्टि से सत्य है कि परमार्थिक सत्ता को अस्वीकार कर ब्रह्म कहलाने वाली एक अद्वितीय सत्ता को प्राप्त किया जाता है, जो स्वरूपतः मानवात्मा के साथ अभिन्न है। अद्वैत परक ध्यान अखंड का ध्यान है। चूंकि अखंड नाम और रूप से परे है, अतः यह ध्यान सबसे कठिन है। यह केवल शून्य स्थान, नीला आकाश अथवा असीम सागर आदि की तरह निराकार का चिंतन मात्र नहीं है। इससे अनंत का ध्यान नहीं हो जाता। यह केवल महाकाश कहलाने वाली भौतिक अनंतता का चिंतन है। इससे उच्चतर और सूक्ष्मतर प्रकार की अनंतता है जो चित्ताकाश कहलाती है। यह चित्त या मन का आकाश है, जिससे स्वप्नों की तरह असंख्य विचार समूह उत्पन्न होते हैं। लेकिन अद्वैत का अनंत चिदाकाश नामक आध्यात्मिक अनंत सत्ता, अखंड चैतन्य, समस्त नाम रूपादि के परे का महान शून्य है। इसमें उन सभी वस्तुओं का निषेध हो जाता है जिनकी कल्पना, धारणा या अभिव्यक्ति संभव है, तथा उपनिषदों में इसका वर्णन नेति नेति शब्दों द्वारा किया गया है। यह महाकाश और चित्ताकाश से अनंत गुना उच्चतर है, क्योंकि जगत और चित्त दोनों सीमित हैं, जबकि अनंत आत्मा या ब्रह्म या चैतन्य वास्तविक अनंत हैं, और यही अद्वैत का सच्चा अनंत है। उपर्युक्त विश्लेषण से यह बात स्पष्ट हो जाएगी कि अद्वैत परक ध्यान उन लोगों के लिए भी निश्चित रूप से कठिन सिद्ध होगा जिन्हें आत्मा और परमात्मा के, जीव और ब्रह्म के एकत्व की बौद्धिक धारणा हो चुकी है। अतः वेदांत में अद्वैत परक साधकों के लिए चार प्रारंभिक साधनाओं, साधन चतुष्टय का निर्देश दिया गया है, जिनके अनुष्ठान बिना अद्वैत साधक ध्यान में सफलता नहीं पा सकते। सर्वप्रथम और सबसे महत्वपूर्ण है नित्यानित्य विवेक। साधक को दिन रात अपरिवर्तनशील नित्य सत्य का चिंतन करना चाहिए, जो परिवर्तनशील सत्य से भिन्न है। उसे सर्वदा विश्व तथा उसकी घटनाओं के व्यावहारिक सत्य का परमार्थिक सत्य से आमूल पृथकता का विवेक करना चाहिए। वेदांत का यह साहसपूर्ण उद्घोष है कि नानाविध रूप रंग वाला यह बहुरूपी जगत ही अनित्य नहीं है, अपितु मानव के देह, मन और अहंकार भी अनित्य हैं। यह शिक्षा आर्षियों की अनुभूति पर आधारित है। नित्यानित्य का यह विवेक भी साधक को अद्वैत परख ध्यान में सहायता करने एवं अद्वैत के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए पर्याप्त नहीं है।
मानव इस संसार में रहता है, अतः ज्ञान साधना की बाधाओं से उसके मन की रक्षा के लिए तीन और साधनाओं का निर्देश दिया गया है। उनमें से एक है षट संपत्ति की साधना, जो निम्नोक्त है। वन, उपनिषद एवं वेदांत के अन्य उपदेशों के अलावा सभी प्रकार की विषय चिंता के प्रति मन को नियंत्रित करना। शम। दो, उपनिषद एवं वेदांत विषयक उपदेशों को छोड़ अन्य सभी विषयों से ज्ञानेंद्रियों एवं कर्मेंद्रियों का संयम। दम। थ्री, पूर्व परिचित इंद्रिय विषयों से इंद्रियों को उपरत करना। उपरति। फोर, सुख दुख, लाभ हानि, संपद विपद, मान अपमान आदि द्वंद्वात्मक परिस्थितियों में अविचलित बने रहना। तितिक्षा। फाइव, मन को सर्वदा उपनिषद एवं अन्य वेदांतोपदेशों के श्रवण मनन में समाहित या एकाग्र करना तथा विनम्रता, सरलता, भक्ति, पवित्रता एवं गुरुसेवा आदि सगुणों का अभ्यास करना। समाधान। सिक्स, ईश्वर, उपनिषदों एवं वेदांतोपदेशों, गुरु एवं सत्य के साक्षात्कार में स्वयं की क्षमता में श्रद्धा विश्वास करना। श्रद्धा। प्रारंभिक साधनाओं के अनुष्ठान में इन षड्गुणों के अभ्यास का दूसरा स्थान है। तीसरा है इस संसार एवं स्वर्ग अर्थात उस अतीन्द्रिय जगत में जहां जीव सूक्ष्म सुख भोगों का आस्वादन करता है, कर्मफल भोग की वासना का त्याग। अद्वैत वेदांती ज्ञान चाहता है और ज्ञान के अतिरिक्त अन्य किसी वस्तु की परवाह नहीं करता। चतुर्थ और अंतिम में साधक को देह, मन, अहंकार और अविद्या के बंधनों से ज्ञानालोक प्राप्त कर मुक्त होने की तीव्र पिपासा युक्त दैवी असंतोष पैदा करने का आह्वान किया गया है। मुमुक्षुत्व। ये साधनाएं मन को मानव की विशुद्ध चैतन्य स्वरूप आत्मा तथा आत्मा और परमात्मा के एकत्व पर प्रतिदिन दृढ़ता और लगनपूर्वक ध्यान के लिए सक्षम बनाती हैं। अद्वैत परख ध्यान में साधकों की सहायता हेतु वेदांत परमार्थिक सत्य की एक निर्विवाद और अविवादास्पद परिभाषा प्रस्तुत करता है। परम सत्य वह है जो भूत, भविष्य और वर्तमान सभी कालों में अपरिवर्तित, अबाधित बना रहे। यह परिभाषा सत्य को सीधे मानव हृदय के भीतर ले आती है, जैसा कि हम अभी देखेंगे। सत्य के स्वरूप को समझने के लिए भारत के ऋषियों ने सर्वप्रथम बहिर्जगत का अध्ययन किया। उन्होंने देखा कि वस्तुएं कालक्रम से परिवर्तित हो जाती है। वस्तुएं पहले अपनी सूक्ष्म अवस्था में थीं, उसके बाद उनकी वर्तमान स्थूल स्थिति हुई और इसके बाद पुनः सूक्ष्म अवस्था को प्राप्त होंगी। पृथक वस्तुओं पर लागू होने वाला यह नियम समग्र ब्रह्मांड पर लागू होता है। विश्व ब्रह्मांड भी पहले सूक्ष्म अवस्था में था, जिससे वह अपनी वर्तमान अवस्था को प्राप्त हुआ और भविष्य में वह पुनः अपनी सूक्ष्म अवस्था को प्राप्त हो जाएगा। तात्पर्य यह कि हम जिसे देख रहे हैं वह स्थायी नहीं है, लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि पदार्थ चाहे कितना भी परिवर्तित क्यों न हो, वह सत्ताहीन, नष्ट कभी नहीं होता। दूसरे शब्दों में, अस्तित्व की धारणा कभी भी हमारे मन से दूर नहीं की जा सकती।
पुरातन ऋषियों ने यह भी पता लगाया कि बहिर्जगत ही नहीं, अपितु उसका दृष्टा भी कालानुसार परिवर्तित होता है। उसके देह और मन समय के साथ परिवर्तित हो जाते हैं। यही नहीं, दिन रात के 24 घंटों में भी वह एक सा नहीं रहता। दिन में वह जागता है, लेकिन सोने पर वह एक नितांत भिन्न अवस्था में प्रवेश कर स्वप्न देखता है। और जब स्वप्न विहीन सुषुप्ति में रहता है, तब तो वह जागृत और स्वप्न दोनों ही से भिन्न अवस्था में होता है। इससे यह स्पष्ट हो जाना चाहिए कि संसार के बाह्य क्रियाकलापों में ही परिवर्तन नहीं होता, बल्कि उसके दृष्टा पक्ष मानव में भी परिवर्तन होते हैं। बाह्य जगत के पदार्थों के अध्ययन से अंततः विज्ञान का विकास और विस्तार हुआ। जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति की विभिन्न अवस्थाओं में मानव चेतना के समक्ष उपस्थित घटनाओं तथा इन तीन अवस्थाओं के मानवात्मा के साथ संबंध के अध्ययन से अद्वैत दर्शन और धर्म का विकास हुआ। जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति। मानव को ज्ञात चेतना की इन तीन अवस्थाओं का अध्ययन वेदांत की अपनी एक विशेषता है। वेदांत का दावा है कि इन तीनों अवस्थाओं में मानव के व्यक्तित्व का अध्ययन किए बिना मानव विषयक कोई भी अध्ययन संपूर्ण नहीं हो सकता। ऐसा अध्ययन करने पर हम यह पाते हैं कि जागृतावस्था में यह जगत वास्तविक, ठोस तथा पंचेंद्रियों द्वारा गोचर प्रतीत होता है। स्वप्नावस्था में जगत सूक्ष्म और हल्का सा हो जाता है और सुषुप्ति में मानव न कुछ देखता है और न ही उसे कोई ज्ञान होता है। जगत पूरी तरह विलु हो जाता है और व्यक्ति को यह भी भान नहीं होता कि वह सो रहा है। लेकिन प्रातःकाल जागने पर उसे अच्छी या बुरी जैसी भी नींद आई थी याद रहता है। अब प्रत्येक स्मरण क्रिया प्रत्यभिज्ञा या पुनः जानने की क्रिया है। इसका अर्थ यह हुआ कि मानव के जाने बिना भी सुषुप्ति में अनुभव हुआ था। इस अनुभव का अनुभवकर्ता कौन है? उपनिषदों की घोषणा है कि सुषुप्ति का ज्ञाता या अनुभवकर्ता स्वयं चैतन्य ही है। वह मन और अहंकार की सहायता के बिना, क्योंकि वे सुषुप्ति में कार्यरत नहीं होते, निद्रा का अंकन करता है। जिस प्रकार रात को हमारे गहरी निद्रा में सोए रहने पर भी थर्मामीटर तापमान तथा बेरोमीटर नबीय दबाव का अंकन करते हैं, उसी प्रकार चैतन्य निद्रावस्था का अनुलेखन करता है। हमारी जागृत और स्वप्न अवस्था में चेतना विद्यमान रहती है, लेकिन तब वह प्रत्यक्षीकरण एवं ज्ञानार्जन के लिए मन और अहंकार की सहायता लेती है। जागृत और स्वप्न अवस्थाओं में मन और अहंकार उसकी उपाधियाँ हैं। जागृतावस्था में हम अपने को तथा अपने सुख दुख, हर्ष शोक आदि को जानते हैं। हमें स्वप्नावस्था में भी इनका ज्ञान होता है, लेकिन स्वप्नावस्था के देश काल एवं कार्य कारण बोध जागृतावस्था के बोध से भिन्न प्रकार के होते हैं। जागृतावस्था में मेरी पहचान अमुक व्यक्ति के रूप में होती है। स्वप्नावस्था में मैं ऐसी अनेक वस्तुएं देखता हूं जो जागृतावस्था में नहीं दिखाई देती। वहां जागृतावस्था का अहंकार विलुप्त हो जाता है और उसका स्थान एक अन्य अहंकार ले लेता है।
फिर भी मैं जानता हूं कि कोई दूसरा व्यक्ति मेरे लिए स्वप्न नहीं देखता। मैं ही हूं जो स्वप्न देखता हूं और पुनः जागता हूं। सुषुप्ति में कुछ भी दृश्यगोचर नहीं होता है और वहां न स्वप्न का अहंकार रहता है और न जागृत का। फिर भी जागने पर हम सभी जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति अवस्थाओं में हमारे व्यक्तित्व के एकत्व और पहचान को अनायास ही जान लेते हैं। इस चैतन्य के अध्ययन को हमारे जन्म से लेकर वृद्धावस्था के काल पर लागू करने पर हम पाएंगे कि हमारा ही जन्म हुआ था, हम ही अभी जीवित हैं तथा हम ही वृद्ध होंगे और मृत्यु को प्राप्त होंगे। मानव व्यक्तित्व की एक पहचान और निरंतरता की यह धारणा तभी संभव है जब जीवन की सभी अवस्थाओं और चेतना के सभी स्तरों के पार्श्व में या आधार भूमि के रूप में कोई सत्ता विद्यमान हो। विशुद्ध चैतन्य ही यह आधार है। यह जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति की तीन अवस्थाओं के पीछे विद्यमान रहता है, अथवा यों कहें कि जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति इन तीन अवस्थाओं के माध्यम से यह अभिव्यक्त होता है। यह बाल्यकाल, यौवन, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था जीवन की इन अवस्थाओं के पीछे भी विद्यमान है। यही नहीं, यह अनादिकाल से हमारे पूर्व जन्मों में विद्यमान था और यह सारे भविष्य में विद्यमान रहेगा। यह आत्मा है जो समग्र अनुभवों की आधारभूत सत्ता है। विशुद्ध चैतन्य वह है जिसका प्रतिबिंब जड़ पदार्थ में दिखाई देता है, जिससे मानव सामान्यतः परिचित है तथा जो देह, मन की गतिविधियों से संबद्ध व्यक्तिगत चेतना, व्यष्टि चैतन्य है। मान लो किसी ने मुझे मारा और मुझे पीड़ा का भान हुआ, यह व्यक्तिगत चेतना की स्थिति हुई। यह एक ग्रंथि है। इसमें से यदि मैं देह और मन का योगदान निकाल दूं तो जो चेतना बचती है वह सभी मनोव्यापारों के साथ संयुक्त रहती है। इसे पाश्चात्य दार्शनिकों में सर्वप्रथम प्लोटिनस ने पहचाना था और पाराकोलोन्थेसिस यानी मनोव्यापारों के साथ रहने वाली आत्मा की संज्ञा दी थी। यह चैतन्य ज्योति है जो मानसिक और भौतिक दोनों ही जगतों में अभिव्यक्त होती है। यह विशुद्ध ज्ञान की शक्ति अपरिवर्तनीय होने के कारण प्रत्यक्ष का विषय नहीं हो सकती, जो कि मन का क्षेत्र है। अतः विशुद्ध चैतन्य मनोव्यापारों से भिन्न है। यह कोई मात्र प्रत्यय अथवा अमूर्त भाव नहीं है, बल्कि सत्य है, वस्तुतः मानव द्वारा प्राप्य सर्वोच्च सत्य। इस विशुद्ध चैतन्य को सांख्य दर्शन में पुरुष तथा वेदांत में आत्मा कहा गया है। उसके तथा उसकी प्रकाशिका शक्ति देह और मन की क्रियाओं को अभिव्यक्त करने की शक्ति के बिना ये क्रियाएं अज्ञात और अचेतन रूप में होती रहेंगी। जड़ पदार्थ के विपरीत यह अनादि, अनंत, अविक्रिय, स्थिर, छाया रहित, अपरिवर्तनशील प्रकाश स्वरूप है। यह मानव का चैतन्यांश है, उसका अजर, अमर आत्मा है, उसका सार्थत्व है। शंकराचार्य कहते हैं, आत्मा नित्य चैतन्यज्ञ है, क्योंकि वह अजन्मा है। जिस प्रकार प्रकाश और उष्णता अग्नि के स्वरूप हैं, उसी प्रकार अनंत चैतन्य आत्मा का स्वरूप है। उसका साक्षात्कार करते ही साधक को उसके ब्रह्म के साथ एकत्व की अपरोक्षानुभूति होगी।
जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति, इन तीनों अवस्थाओं में आत्मा साक्षी रहता है। लेकिन हमारा लक्ष्य किसी भी साक्ष्य वस्तु के बिना विशुद्ध आत्मा स्वरूपतः अपने आप प्रकाशित, उपाधियों से अनावृत विशुद्ध आत्मा होना है। तीन अवस्थाओं के विश्लेषण से उपर्युक्त बातें जानी जा सकती हैं। आत्मा और उसके ब्रह्म के साथ एकत्व की अनुभूति के लिए प्रकृति के आवरण के भेदन का प्रयत्न पहले आत्मा के ध्यान और उसके बाद ब्रह्म के साथ उसके एकत्व के ध्यान द्वारा तब तक किया जाना चाहिए जब तक अंततः इस एकत्व की अनुभूति न हो जावे। यदि यह उपाय कठिन प्रतीत हो तो सगुण ईश्वर के, और यदि आवश्यक हो तो साकार सगुण ईश्वर के ध्यान से प्रारंभ करना चाहिए और क्रमशः अद्वैत पद्धति को अंगीकार करना चाहिए। अद्वैतवाद की ध्यान पद्धति के लिए किसी धर्म विशेष के सिद्धांत अथवा मत को स्वीकार करना आवश्यक नहीं है। उसका सिद्धांत तथा दृष्टिकोण वायु और जल जैसी प्रकृति माता की देनों की तरह सबके लिए है। अद्वैतवाद सभी पंथों और धर्मों को स्वीकार करता है और साथ ही उनके आगे भी जाता है।